नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
महापरिनिर्वाण दिन के अवसर पर NAGPUR जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत, पशुपालन तथा दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने दीक्षाभूमि पहुंचकर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का अभिवादन किया। इसके पश्चात उन्होंने बाबा साहेब के अस्थि कलश पर माल्यार्पण किया। उन्होंने बड़ी संख्या में रक्तदान करने आए युवकों से बातचीत भी की। उसके बाद पत्रकारों से बात करते हुए पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि बाबा साहब ने संविधान के माध्यम से एक समावेशी धर्मनिरपेक्ष भारत का निर्माण किया है। उन्होंने संविधान के माध्यम से आम आदमी को देश के प्रति अपने कर्तव्य और देश के प्रति अपने अधिकारों के बारे में प्रेरित करने का महान कार्य किया है। मंत्री सुनील केदार ने कहा कि बाबा साहेब एक संविधान विशेषज्ञ के रूप में काम कर रहे थे। उन्होंने लोगों को इंसान के रूप में व्यवहार करने की सीख देकर प्रतिकूल परिस्थितियों में समाज में सद्भाव पैदा किया। उन्होंने कहा कि बाबा साहब के अतुलनीय सामाजिक कार्यों को श्रद्धांजलि देने के लिए हम दीक्षाभूमि आए हैं। भारतीय संविधान के शिल्पकार डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पैंसठवें महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर डॉक्टर आम्बेडकर चौक, वर्धमान नगर, NAGPUR में राष्ट्रवादी कांग्रेस NAGPUR शहर के अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के नेतृत्व में बाबा साहब की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। इस अवसर पर गुलशन मुनियार, शहर उपाध्यक्ष अश्विन जवेरी, यूसुफ अली, सुनील आचार्य, नाथुलाल दरोडे, कपिल नारनवरे, राजेंद्र भोयर, अमित जेठे, अनंत रंगारी और अन्य राकापा पदाधिकारी, कार्यकर्ता तथा स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। भारतीय संविधान के शिल्पकार भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पैंसठवें महापरिनिर्वाण दिवस पर NAGPUR महानगर पालिका की ओर से महापौर दयाशंकर तिवारी, आयुक्त राधाकृष्णन बी, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, निगम सचिव रंजना लाडे, शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्रीकोटकर, जनसंपर्क अधिकारी मनीष जी सोनी, रविंद्र पागे, राजेश वासनिक ने संविधान चौक पर स्थित प्रतिमा पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया। इस दौरान बड़ी संख्या में अधिकारी व कर्मचारी मौजूद रहे। इसके अलावा मनपा मुख्यालय में भी महापौर तथा मनपा अधिकारियों व कर्मचारियों की उपस्थिति में उनका अभिवादन किया गया। दीक्षाभूमि पहुंचकर भारतीय संविधान के शिल्पकार भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, कलेक्टर आर विमला समेत कई अन्य मान्यवरों ने अभिवादन किया। इस अवसर पर मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, एनआईटी अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी, जिला परिषद सीईओ योगेश कुंभेजकर, पुलिस अधीक्षक ग्रामीण विजय कुमार मगर, पुलिस उपायुक्त डॉक्टर बसवराज तेली, क्षेत्रीय उपायुक्त समाज कल्याण सिद्धार्थ गायकवाड़ आदि उपस्थित थे।
भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पैंसठवें महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर व तथागत गौतम बुद्ध संयुक्त जयंती समिति ऊंटखाना की ओर से बाबा साहब की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया गया। इसके पश्चात दो मिनट का मौन रखकर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। कार्यक्रम में संजय आंभोरे, राजेंद्र साठे, सहदेव भगत, चंदू खोबरागड़े, सुजाता सुके, चेतन गणवीर, शकुन सुके, बेबीनंदा खोबरागड़े, न्यायबिंदु ताकसांडे, अनुसया ढाकने, रत्नमाला नागरे, पुष्पा धाबर्डे और अन्य मान्यवर उपस्थित थे। सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस पर विद्यार्थियों ने उन्हें श्रद्धांजलि दी। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित कर स्मृति दिन समारोह को संबोधित किया। स्कूली विद्यार्थियों ने अपने अपने लेख, रेखाचित्र और वीडियो स्कूल के साथ साझा किए। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के अध्यक्ष तथा पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के छात्रों के उपक्रम की सराहना की। वीएमवी वाणिज्य जेएमटी कला एवं जेजेपी विज्ञान महाविद्यालय में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि के अवसर पर महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया। महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर मुरलीधर चांदेकर ने उनकी प्रतिमा का पूजन कर पुष्पमाला अर्पण की। उपस्थित शिक्षक तथा प्रशासकीय कर्मचारियों ने महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को अपनी आदरांजलि अर्पित की। भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे NAGPUR मंडल के कार्यालय परिसर में मंडल एवं अनुसूचित जाति जनजाति संगठन के पदाधिकारियों द्वारा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की याद में आदरांजलि कार्यक्रम संपन्न हुआ। सादगी से आयोजित इस समारोह में मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल द्वारा भारत के संविधान निर्माता भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर की तस्वीर पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इसके पश्चात अपर मंडल रेल प्रबंधक जगताप सहित मंडल के समस्त अधिकारी एवं कर्मचारियों ने बाबा साहब की तस्वीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें आदरांजलि दी एवं उनकी स्मृति में दो मिनट का मौन रखा। आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित दयानंद आर्य कन्या विद्यालय एवं कनिष्ठ महाविद्यालय में संविधान निर्माता परम पूज्य बाबा साहेब आम्बेडकर का महापरिनिर्वाण दिवस पूरे समर्पण भाव के साथ मनाया गया। सभी विद्यार्थियों एवं शिक्षिकाओं द्वारा मौन रखकर एवं श्रद्धांजलि देकर उनके नेक कार्यों को याद किया गया। इस उपलक्ष्य में विद्यार्थियों के लिए चित्रकला प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया। छात्राओं द्वारा बाबा साहब के जीवन की विभिन्न घटनाओं को बेहतरीन तरीके से चित्रों में दर्शाया गया। इस अवसर पर विद्यार्थियों द्वारा विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए। प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल ने अपने संबोधन में सभी को बाबा साहब द्वारा दिखाए गए मार्ग का अनुसरण करते हुए जीवन में आगे बढ़ने का आह्वान किया। हम परिस्थितियों से न हारे, परिस्थितियों को हथियार बनाकर हम जीवन में जीत हासिल कर सकते हैं। ये संदेश महापरिनिर्वाण दिवस पर विद्यार्थियों को दिया गया। संस्था के अध्यक्ष अशोक रूपलानी, सचिव राजेश लालवानी, इंचार्ज वेद प्रकाश आर्य द्वारा इस कार्यक्रम के आयोजकों और छात्राओं की सराहना की गई और संस्था के सभी पदाधिकारियों द्वारा बाबा साहब को श्रद्धांजलि अर्पित की गई।
महमूदा शिक्षण महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था Nagpur में कार्यरत central India group of institutions द्वारा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पैंसठवीं पुण्यतिथि गोधनी में अपने कॉलेज परिसर में महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाई गई। इस दिन सभी छात्रों और doctor S M Rajan central India college of law के निदेशक तुषार मेश्राम, निर्देशक D D U G K Y doctor Yasmin Siddiqui, central India शिक्षक महाविद्यालय के प्राचार्य doctor Swati Raut, central India college of education की principal doctor Seema Chikhale, central India महिला कॉलेज ऑफ एजुकेशन मुख्य रूप से उपस्थित थे। डॉक्टर आम्बेडकर के योगदानों को याद करते हुए डॉक्टर राजन ने अपने संबोधन में कहा कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर का देश के प्रति समर्पण और समानता के लिए उनका प्रयास पूरी दुनिया के लिए एक संदेश है कि जन्म या जाति किसी के जीवन का निर्धारण नहीं करती है। डॉक्टर यास्मीन सिद्दीकी ने कहा कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर द्वारा दलितों के उत्थान के लिए किए गए महान कार्य हमारे दिल में हमेशा जीवित रहेंगे। डॉक्टर स्वाति राउत ने कहा कि डॉक्टर आम्बेडकर ने धर्मनिरपेक्ष शिक्षा और सामाजिक मुक्ति की दिशा में महत्वपूर्ण कार्य किए। डॉक्टर सीमा चिखले ने कहा कि डॉक्टर आम्बेडकर मानवतावाद, सहानुभूति, परोपकार आदि के आधार पर सामाजिक सुधार में विश्वास नहीं करते थे। समान स्थिति और न्याय के रूप में उपचार अधिकार का विषय था, दया का नहीं। कार्यक्रम का संचालन प्रोफेसर बंसोड़ ने किया और धन्यवाद प्रस्ताव प्रोफेसर अन्विता तेलंग ने दिया। इस अवसर पर प्रोफेसर शबाना अंजुम, रेखा काले, प्रोफेसर शारदा ठाकरे, आशीष कुबड़े, स्वप्निल निस्ताने के साथ बड़ी संख्या में छात्र एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। जिला कांग्रेस सेवा दल की ओर से आम्बेडकर चौक, सेंट्रल एवेन्यू रोड, छापरू नगर के पास स्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर शहर जिला कांग्रेस सेवादल अध्यक्ष प्रवीण आगरे, रत्नाकर जयपुरकर, हरीश खंडायत, महासचिव परमेश्वर राउत, चिंतामन तिड़के, सुनील किटे, गजानन इंगोले, राकेश वैद्य, रविंद्र चौधरी, हीरामन इंगोले, सीमा चंद्रिकापुरे, डॉक्टर चंद्रकांत भागवतकर, सचिन लिहितकर, नर्मदा डहाके, पूजा चौहान, सरस्वती सोनी, नईम शेख, अश्विन भागवत आदि उपस्थित थे। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिन के उपलक्ष्य में दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा केंद्र परिसर में प्रज्ञा सूर्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के साहित्य एवं कला दृष्टि इस विषय पर व्याख्यान का आयोजन किया गया। इस आयोजन में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के प्रदर्शनकारी, कला विभाग, फिल्म एवं थिएटर के वरिष्ठ सहायक प्रोफेसर डॉक्टर सतीश पावड़े द्वारा व्याख्यान की प्रस्तुति दी गई। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को डॉक्टर सतीश पावड़े, केंद्र के निदेशक डॉक्टर दीपक खिरवड़कर एवं उपनिदेशक गौरी मराठे द्वारा पुष्प अर्पित कर अभिवादन किया गया। डॉक्टर सतीश पावड़े ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को नमन करते हुए अपने व्याख्यान का प्रारंभ किया। उन्होंने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के कलात्मक दृष्टिकोण पर प्रकाश डाला, जैसे गीत गायन, वायोलिन वादन, अभिनय आदि में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को इतनी रुचि थी कि वे प्रशिक्षकों से इन कलाओं को सीखते थे। लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने देश के लिए इतने महान कार्य किए हैं कि उनके इस पहलू यानी उनके कलात्मक साहित्यिक पहलू पर प्रकाश नहीं पड़ सका।
पर अब इस पर भी विविध संशोधन संस्थाओं द्वारा इस दिशा में कार्य जारी है। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा बोले गए कई लफ्जों को उन्होंने अपने व्याख्यान में व्यक्त किया। सांस्कृतिक विषयों के मूल्यों के बारे में साहित्यकारों ने उनका जतन करना चाहिए, ऐसा आग्रह वह साहित्यकारों को करते थे। उन्होंने कहा कि विदर्भ के संत गाड़गे महाराज, संत तुकड़ोजी महाराज एवं डॉक्टर पंजाबराव देशमुख इसके प्रति उनका बेहद लगाव था। डॉक्टर आम्बेडकर जब भी विदर्भ में आते थे या उन्हें समय मिलता था, तब भी वे इन्हें सुनते थे। उन्होंने कहा कि डॉक्टर आम्बेडकर सच्चे सत्यशोधक थे। साथ ही उन्होंने आगरकर, खंडिलकर, देवल, गडकरी, कोल्हटकर एवं वरेकर आदि के नाटकों का अध्ययन किया। इस प्रकार डॉक्टर सतीश पावड़े ने कला क्षेत्र के डॉक्टर आम्बेडकर के कई पहलुओं पर बारीकी से प्रकाश डाला। इस कार्यक्रम का संचालन एवं आभार प्रदर्शन केंद्र के प्रशासकीय एवं लेखा अधिकारी दीपक पाटिल ने किया। इस कार्यक्रम के दौरान कोविड 19 की नियमावली का पूरी तरह पालन किया गया। भारतीय संविधान के शिल्पकार डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस पर मध्य NAGPUR ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों द्वारा उनका विनम्र अभिवादन किया गया। इस अवसर पर ब्लॉक अध्यक्ष गोपाल पट्टम के साथ ब्लॉक उपाध्यक्ष मदन गौर, समाज सेवक प्रेमलाल खोटे, रजत गौर, बाबू भाई, टीकू गौर, निकुंज गौर आदि उपस्थित थे। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे, मध्य रेल NAGPUR मंडल ने भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर समाधान हॉल में उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर अपर मंडल रेल प्रबंधक प्रशासन पीएस खैरकर और अपर मंडल रेल प्रबंधक परिचालन जय सिंह, मध्य रेल के सभी शाखा अधिकारी, अन्य अधिकारी और कर्मचारीगण उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान कोविड प्रोटोकॉल के तमाम नियमों का पालन किया गया। अखिल भारतीय धम्मसेना भिक्षु भिक्षुणी महासंघ की ओर से डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर महापरिनिर्वाण दिन के उपलक्ष्य में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर स्थित परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले को बुद्ध गया महाबोधि महाविहार आंदोलन के प्रणेता धम्मसेना नायक भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश ससाई व भिक्षु भिक्षुणी संघ के पदाधिकारियों द्वारा माल्यार्पण कर उन्हें विनम्र अभिवादन आदरांजलि अर्पित की गई। भदंत ससाई द्वारा उपस्थित उपासक उपासिकाओं को त्रिशरण, पंचशील, बुद्ध वंदना, धम्म वंदना, संघ वंदना दी गई और भीम गीत का गायन हुआ। महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन संघर्ष पर संक्षिप्त में प्रवचन दिया गया। उसके बाद कार्यक्रम समाप्त किया गया। कार्यक्रम में भंते नागसेन, धम्म विजय, धम्मपाल, शीशपाल, संघपाल, नागानंद, प्रज्ञाबोधि महानाग, धम्मबोधि, भिक्षुणी संघप्रिया, रूपानंदा, धम्मसुधा, विशाखा, धम्मशांति, धम्मप्रिया, रवि मेंढे, शैलेश सवाईतुल, आर्यन सवाईतुल, रोनिक्षा अके, अशोक गोवर्धन, आतिश शेंडे, राकेश निकोसे, यश मेश्राम, प्रिंस निकोसे, दर्पण बोरकर, विशाल गोंडाणे, दिनेश चंद्रिकापुरे, हर्षल वासनिक, प्रफुल्ल सहारे, विजेंद्र गजघाटे, निशांत गायकवाड़, प्रियांश पाटिल और बड़ी संख्या में उपासक उपासिकाएं उपस्थित थे।
अखिल भारतीय धम्म सेना की ओर से डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर महापरिनिर्वाण दिन के उपलक्ष्य में पुतले को पुष्पमाला अर्पण बोध गया महाबोधि महाविहार मुक्ति आंदोलन के प्रणेता धम्म सेना नायक परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति दीक्षाभूमि के अध्यक्ष भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश ससाई व भिक्षु भिक्षुणी संघ की ओर से विनम्र आदरांजलि अर्पित की गई तथा भदंत ससाई द्वारा उपस्थित उपासक उपासिकाओं को त्रिशरण पंचशील और बुद्ध वंदना, धम्म वंदना, संघ वंदना दी गई और भीम गीत का सामूहिक गायन हुआ। महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के जीवन संघर्ष पर प्रवचन दिया गया। इसके पश्चात कार्यक्रम समाप्त हुआ। कार्यक्रम में भंते नागसेन, धम्म विजय, धम्मपाल, शीशपाल, संघपाल, नागानंद, प्रज्ञाबोधि महानाग, धम्मबोधि, भिक्षुणी संघप्रिया, रूपानंदा, धम्मसुधा, विशाखा, धम्म शांति, धम्मप्रिया, रवि मेंढे, शैलेश सवाईतुल, आर्यन सवाईतुल, रोनिक शाके, अशोक गोवर्धन, आतिश शेंडे, राकेश निकोसे, यश मेश्राम, प्रिंस निकोसे, दर्पण बोरकर, विशाल गोंडाने, दिनेश चंद्रिकापुरे, हर्षल वासनिक, प्रफुल्ल सहारे, विजेंद्र गजघाटे, निशांत गायकवाड़, प्रियांशी पाटिल और बड़ी संख्या में उपासक उपासिकाएं उपस्थित थे। भारतीय संविधान के मुख्य शिल्पकार डॉक्टर भीमराव बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि के अवसर पर शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के मार्गदर्शन में व मध्य NAGPUR अध्यक्ष रिजवान अंसारी के नेतृत्व में भांखेड़ा स्थित उनकी प्रतिमा माल्यार्पण करके श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए अनेक विचारों और कार्यों को याद किया गया। सोमवार को उनकी पैंसठवीं पुण्यतिथि थी। उनका निधन 6 दिसंबर 1956 को हुआ था। वे अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक के रूप में जाने जाते थे। बाबा साहब ने दलित बौद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था। साथ ही अछूतों से सामाजिक भेदभाव के विरोध में बड़े पैमाने पर अभियान की शुरुआत की थी। बाबा साहब ने अपना पूरा जीवन जातिवाद को खत्म करने, गरीबों, दलितों और पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया था। इसी कारण से बाबा साहब की पुण्यतिथि को महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया जाता है। मध्य NAGPUR राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सभी पदाधिकारियों ने प्रतिज्ञा लेते हुए कहा कि हम उनके बताए मार्गों पर चलेंगे एवं देश में जितनी भी फैली हुई अन्याय, हिंसा, सामाजिक भेदभाव जैसी नकारात्मक बातें हैं, उनका विरोध करेंगे। इस अवसर पर राकांपा NAGPUR शहर के वरिष्ठ उपाध्यक्ष संजय शिवाले, जावेद खान, रियाज खान, भारत बोधकर, मोहसिन शाही, हिमांशु चौहान, अंकित थुल, निखिलेश सूर्यवंशी, मनीष इंगले, पीयूष पाटिल, सरफराज मंसूरी, इजराइल अंसारी आदि उपस्थित थे। पवित्र दीक्षा भूमि में परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति दीक्षा भूमि NAGPUR और अखिल भारतीय धम्म सेना की तरफ से बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को महापरिनिर्वाण के उपलक्ष्य में बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति के अध्यक्ष धम्म सेना नायक भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश ससाई समेत तीस भंते गण ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित। कार्यक्रम की शुरुआत में परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर स्मारक समिति के अध्यक्ष भदंत ससाई, महासचिव सुधीर फुलझेले, एडवोकेट आनंद फुलझेले, विलास गजघाटे, डॉक्टर चंद्रशेखर मेश्राम, प्राचार्य doctor Mehre, doctor A Joshi, Baba Saheb Ambedkar college के प्राध्यापक, कर्मचारी, भिक्षु, भिक्षुणी, उपासक, उपासिका ने संविधान निर्माता परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले को माल्यार्पण कर सभी लोगों ने परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर को विनम्र आदरांजलि अर्पित की और भीम गीत का सामूहिक गायन किया गया। तथागत भगवान बुद्ध के पुतले के पास जाकर पुष्प व माल्यार्पण करके सभी ने मिलकर पंचशील ग्रहण किया। उसके बाद डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर धम्मदीक्षा स्तूप के अंदर में जाकर परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पवित्र अस्थि के दर्शन किए और तीन बार त्रिशरण बोलकर प्रदर्शना लगाई और भगवान बुद्ध के प्रतिमा के पास पंचशील व पूजा वंदना करके सभी दीक्षा भूमि के प्रांगण में स्थित यात्री निवास में रक्तदान शिविर कार्यक्रम में शामिल हुए और कार्यक्रम का समारोह किया गया। कार्यक्रम में भंते नागसेन, धम्म विजय, धम्मपाल, शीशपाल, संघपाल, नागानंद, प्रज्ञाबोधि महानाग, धम्मबोधि, भिक्षुणी संघप्रिया, रूपानंदा, धम्मसुधा, विशाखा, धम्मशांति, धम्मप्रिया, रवि मेंढे, शैलेश सवायतुल, आर्यन सवायतुल, रोनिक शाके, अशोक गोवर्धन, आतिश शेंडे, राकेश निकोसे, यश मेश्राम, प्रिंस निकोसे, दर्पण बोरकर, विशाल गोंडाने, दिनेश चंद्रिकापुरे, हर्षल वासनिक, प्रफुल्ल सहारे, विजेंद्र गजघाटे, निशांत गायकवाड़, प्रियांश पाटिल और बड़ी संख्या में उपासक उपासिकाएं उपस्थित थे। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिन पर समाज कल्याण विभाग के क्षेत्रीय उपायुक्त डॉक्टर सिद्धार्थ गायकवाड़ ने चिंचोली स्थित शांतिवन वस्तु संग्रहालय में उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया। सामाजिक न्याय विभाग ने चिंचोली में अभिवादन सभा का आयोजन किया गया। इस अवसर पर सहायक आयुक्त बाबा साहेब देशमुख, जिला समाज कल्याण अधिकारी किशोर भोयर, मुंबई उच्च न्यायालय की Nagpur खंडपीठ की अधिवक्ता एडवोकेट सोनिया गजभिये आदि मौजूद रहे। 6 दिसंबर 2021 को संजीवनी माला महिला बहुउद्देशीय संस्था द्वारा संचालित संजीवनी माला वृद्ध आश्रम अनाथालय में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि यानी महापरिनिर्वाण दिन के अवसर पर उनकी तस्वीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। इस कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि सैयद सोहेल अहमद थे। वे जमीयत उलमा हिंद के कार्यकर्ता हैं। उन्होंने अपने भाषण में भारत संविधान के शिल्पकार डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर द्वारा राष्ट्र के लिए किए गए योगदान पर प्रकाश डाला। अतिथि रूप में भी पत्रकार इरफान खान ने कहा कि मानवता, एकता, जाति भेद का खत्म होना ये सिर्फ बाबा साहब की वजह से ही संभव हुआ। उनके द्वारा सिखाए गए मूल्यों पर चलकर ही हम बाबा साहब को असली श्रद्धांजलि दे सकते हैं। कार्यक्रम का संचालन संजीवनी माला के संचालिका प्राजक्ता चक्रवर्ती ने किया। संजीवनी माला अनाथालय के अनाथ बालक हर्षल और अध्यांश ने प्रार्थना गाकर कार्यक्रम का समापन किया। संस्था के अध्यक्ष राजश्री पाटिल ने आभार माना। श्रुति बड़गे, शिवा सरोदे, राजू पाटिल, पिंकी खरोली आदि उपस्थित थे।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।